Hello experience, स्वागत है आप सब का आज के वीडियो में आज हम पढ़ेंगे 18th February 2023 के Current Affairs तो जल्दी से निकालें अपना paper pen and करें वीडियो के साथ में ही अपनी notes making start तो देखें, first point है, India's first solid waste to hydrogen plant will be set up in इंडिया का पहला इस तरह का plant होगा, जहांपे solid waste के तुरू hydrogen के production होगी तो इस तरह का plant कहाँ पे set up किया जाएगा, question आपका ये है तो वो किया जाएगा पूने महाराष्टरा में, अभी India's first, Asia's first, world's first ये बहुत important होते हैं, यहां से chances रहते हैं, question आएगा, ठीक है Second news के तरफ चलते हैं, first Indian to receive the UNESCO's International Mother Language Award 2013 कौन ऐसा पहला Indian बना है, जिसे UNESCO का ये वाला अवार्ड मिला है, अवार्ड का नाम क्या है, International Mother Language Award 2013 तो वो दिया गया है महेंदर मिश्रा को, क्यों दिया गया है, for the promotion of mother language in India Mother Language आप समझते हैं, जो हमारी मात्री भाषा है, तो इंडिया में हमारी मात्री भाषा को promote करने के लिए उनको ये award दिया गया है, first Asian भी बनते हैं इसके साथ ही, ठीक है, UNESCO क्या है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, ठीक है तो ये जो prize है, award है, ये भी important है Third News की तरफ चलते हैं, यहाँ पर बात की जा रही है, that state government that has launched the monthly stipend scheme for junior lawyers जो junior lawyers हैं, उनको monthly कुछ stipend दिया जाएगा, तो ये इस तरह की scheme कौन सी राज्य सरकार ने लाँच की है, ये question है, तो उसका अंसर है केरला और कितना दिया जाएगा junior lawyers को रुपीज 3,000 in the state, यानि state में जो भी junior lawyers हैं, उन्हें monthly stipend scheme के अंडर 3,000 रुपए पर मन्थ दिया जाएगा And, this scheme के बार में बताया गया है, that this scheme has been implemented by the bar council of the state, state की जो bar council है, उसके द्वारा ये implement के गई है State में केरला की जो bar council है, ठीक है, आगे चलते हैं, आज का fourth point पढ़ते हैं, तो यहाँ पे बात की जा रही है That state government that has inaugurated tourist police stations at 20 places, ऐसे कौन सी राजय सरकार है, जिसने घाटन किया है, tourist police stations का 20 जगहों पे, 20 अलग-अलग locations पे, तो वो है आंधरपरदेश क्या किया है अंधरपरदेश ने, tourist police stations खोले हैं, 20 अलग-अलग जगह पे, ठीक है, अपनी state के अंडर inaugurated मतलए इसका उदखाटन किस ने किया है, inaugurated by आंधरपरदेश CMYS जगन मोहन ready, ठीक है, to give a boost to tourism security, ताकि tourism को अगर कोई issue हो रहा है, दिक्कत हो रही, तो वो अपनी complaint लेकर यहां पे जा सकते हैं, जो tourism है, जो tourist है, उनको ज्यादा secure feel करवाने के लिए ये बनाया implement the PM School for Rising India, ये एक scheme है, Prime Minister School for Rising India, तो कौन से state ने recently announced किया है, कि वो इस scheme को अपनी state में implement करेंगे, वो किया है Maharashtra government ने, Maharashtra ने, ठीक है, अब पढ़ते हैं, आज का 6th point, Boeing, Boeing क्या है, USA-based company है, aircraft गेरा बनाती है, जो planes गेरा होते हैं, ठीक है, so Boeing has launched its first global support center in India, at Boeing ने अपने पहला global sports center, जो है, वो खोला है, कहां पे, India में पहला है, इसका, Guru Gram, हरियाना में, ठीक है, तो ये question भी important है, जैसे कि मैंने बताया, India का पहला, Asia का पहला, world का पहला, global level पे, ऐसे questions आते हैं, ठीक है, तो चलिए, इसी के साथ, अभी हमारा first page ही हुआ है, complete, अभी हमें बहुत सारे current affairs पढ़ने हैं, तो थोड़ा सा patience बना के रखें, बोर नहीं होना है, interest के साथ चीज़ों को पढ़ना है, तो आपको, आप ज़्यादा time तक पढ़ पाएंगे, अगर आप बोरियत फिल करेंगे, तो आप ज़्यादा time तक एक subject को नहीं पढ़ पाएंगे, ठीक है, जब आपने सोचा है कि government examination की तरफ आपका रूख है, government sector में आपने जाना है, तो आपको फिर patience तो रखना ही पड़ेगा, hard work तो करना ही पड़ेगा, जुकि कोई shortcut नहीं है, exam clear करने का, ठीक है, हाँ, जिसका लग बहुत ही अच्छा हो, एक बर पढ़के गया हो गया, वो चीज़ा लग है, otherwise, 99% लोगों को महनत तो करनी ही पड़ती है, ठीक है, होंगे, तो हम फटा-फट से इनको cover up करेंगे, ठीक है, 7th point है, Eagle 44 is the first underground air force of, यह जो Eagle 44 है, यह पहली underground air force है, किसकी, इरान की, तो इस तरह के questions भी आते हैं, exam में, next point हमारा है, brand ambassador of Mindra, Mindra shopping website है, कपड़े वेरा आप वहां से मंगवा सकते हैं, आप सबको पता ही होगा, है ना, तो brand ambassador, कौन बने है मेंत्रा के, question आपका यह है, तो वो बने है, Ranbir Kapoor, जो के actor है, ठीक है, 9th point की तरफ चलते हैं, words, first satellite based two-way messaging system, दुनिया का पहला satellite के उपर based two-way messaging system, किसके द्वार open किया गया है, Qualcomm के द्वारा, ठीक है, 10th point देखते हैं, word government summit 2023, दुनिया की जो सरकारी हैं सारी, ठीक है, जो भी prominent governments है, उनकी एक meeting हुई है, कहां पहुई है, दुबई में हुई है, theme क्या रहा, shaping future governments, ठीक है, आगे चलते हैं, आज का 11th point पढ़ते हैं, AMR PTEX, अमर PTEX का पढ़ सकते हैं, 2030, तो ये National Philatelic Exhibition है, कहां पे inauguration इसका हुआ है, डेली में हुआ है, ठीक है, आगे चलते हैं, अब भी सारे एक one-liner questions हैं, इन में ऐसे ज़्यादा पढ़ने के लिए ही नहीं है, तो इसलिए हम फटा-फट से cover up कर रहे हैं, जैसे कि आप लोगों ने कहा था, कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा points कवर कर रहा हैं, तो अब मैं कोशिश कर रही हूँ कि ज़्यादा-ज़्यादा points, अगर आपके लिए ये चीज़ बेनिफिशल हो पाती है, आप exam में questions क्रेक कर पाते हैं, तो उससे बड़ी कोई बात नहीं है, ठीक है, चलिए, 12th point आज़का है, country that has decided to remove Chinese made cameras from all its offices, ऐसी कौन सी country है, जिसने ये decide किया है, कि जितने इसके office हैं, हर जगा से वो चाइना के बनेवे cameras को हटा देंगे, तो वो किया है Australia ने, ठीक है, 13th point आज़का देखते हैं, फिर से किसीने announcement की है, कि हम cricket से retirement ले रहे हैं, तो उनके बारे में बढ़ेंगे, Cricketer Eon Morgan announced retirement from all forms of cricket, cricket की हर एक forms उनोंने retirement announced की है, Eon Morgan, ना मियाद रखना है, ठीक है, 14th point की तरफ चलते हैं, ICC Player of the Month for January 2030, January महीने के लिए, ICC के Player of the Month कौन बने हैं, शुमान गिल बने हैं, ठीक है, 15th point देखते हैं, अब देखे, आज तो हमने बहुत सारे questions पढ़ लिए, India's first हो गया, वर्ट का first हो गया है न, तो आज का 15th point है, India's first National Metro Rail Knowledge Center, कहां पे बनाया जाएगा, Delhi में, 16th point देखते हैं, इसी के साथ देखे, वीडियो पसंद आ जिए, तो लाइक फटा-फट से कर दीचेगा, लाइक करने में कंजूसी नहीं चेलेगी, ठीक है, 16th point है, first digital economy working group meeting, under G20, G20 का देखे, G20 की leadership इंडिया को मिली है, तो इसके अंडर जितने भी meetings हैं, एक साल के लिए इंडिया में होगी, कोई tourism से related है, कोई culture से related है, कोई empowerment से, कोई business से, तो बस आपको उन सब का ध्यान रखना है, ठीक है, अब 17th point जो है, ये भी G20 से ही related है, that G20 theme, QR code to celebrate India's presidency launched पाए, G20 के theme का QR code बना के, जो है, launch किया गया है, क्यों? तकि इंडिया का प्रेजिदेंशिप में ली है, G20 की सको हम celebrate कर सेकें, तो किसने ये QR code बनाया है, Paytm ने, Paytm है, Google पे है, फोन पे है, कौन नहीं जानता है इने apps को है न, payment apps है, तो चलिए, इसी के साथ हमारा जो ये second page था, ये भी हुआ complete, one-liners थी, बट आपको कहीं पे लगता है, कि मुझे ज़्यादा पढ़ना है, जैसे माले जी आपको लुकता है, आप देख ही नहीं पाएंगे, बोरियत फील होती है, ठीक है, वैसे इसमें मुझे नहीं लगता कुछ है, जैसे first underground air force है, brand ambassador है, two-way messaging system, qualcom है, government system, Dubai में हुई है, theme याकन है, तो इस message पढ़ने वाला है, पर कई बाद लगता है, कि हाँ, मुझे इस चीज़ के बारे में और पढ़ना है, तो आप google gear पे search कर सकते हैं, ठीक है, तो चलिए, इसी के साथ हमारा second page भी हुआ complete, आप चाहिए, तो मुझे अप instagram पे भी follow कर सकते हैं, अपने instagram account का link, मैंने description box में दिया है, प्लस वहाँ पर मैं current affairs related post करती रहती हूँ, तो वो आपकी revision में help कर सकते हैं, ठीक है, तो चलिए, अब ज़्यादा बाते ना करते हुए, चलते हैं अपने third और अपने last page की तराफ, आज का 18th point है, वर्ट बेंक announced dollar 1.78 billion in aid for earthquake affected Turkey, अब वर्ट बेंक ने क्या किया है, announcement की है कि 1.78 billion dollar, इतना बड़ा amount जो earthquake आया है Turkey में, उसके लिए वो देंगे, तो दिखिए Turkey में earthquake आया था, Turkey and Syria में 7.8 magnitude का था, बहुत सथा property का भी loss हुआ है, जान का भी बहुत सथा loss हुआ है, अपने वीडियोस भी देखियोंगे, Instagram पे, post भी टल रहे थी, कि छोटे-छोटे बच्चे और लोग जो है, वो मलवे के नीचे दबे हुए है, तो बहुत heart-breaking चीज़ थी, तो चलिए, आप उस चीज़ से late कर सकते हैं, तो मुझे नहीं लगता, आपको इस चीज़ को याद करने के जुरुए थे, कि अर्थकोए काया, टकी में 7.8 magnitude था, World Bank ने announcement की है, USA ने भी announcement की है, कि 85 million dollar humanitarian assistance वो provide करवाएंगे, ठीक है, चलिए, अब 19th point, ये question आता है, इस तरह से, तो इसको ignore नहीं करना, World Bank ने कितना का, USA ने कितना का है, तो ध्यान रखना है, ठीक है, 19th point हमारा आता है, अक्षता राक्षे, ताज Miss India 2023, बनी है, महराष्टरा से है, ठीक है, important है भी, नहीं भी, आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, अक्षता ताज, ठीक है, चलिए, 20th point पढ़ते हैं, CBO, Chief Business Officer, of ALT Balaji, कौन बने हैं, विवेको का, of Subsidory of Balaji Telefilms Limited, यह जो एक ताक पूर है, उनकी फैमिली का यह है, कि इसमें, नाटक 11 वो करते हैं, प्रपोस है न, तो, Balaji Telefilms, सब जानते होंगे, बच्पिर में सब ने देखे हैं, सीरियल से अपने, पेरेंट्स के साथ, ममा के साथ हैं न, तो बस वही वो सारे, जो एक तक पूरा, पूरा सबसीडरी है, ठीक है, उसी की सबसीडरी है, ALT Balaji, AP, I think, ALT की, तो, इतना नहीं समझना, इतना समझना, कि CBO कौन बने है, Vivek Koka बने है, याद रखना है, ठीक है, आगे चलते हैं, आज का 21st point पढ़ते हैं, तो यहाँ पे, टरिरिजम, काउंटर टरिरिजम exercise हुई है, उसके बारे में बात की गई है, इंडिया और यूएस की, जॉइन काउंटर टरिरिरिजम exercise, मतरब टरिरिरिजम को रोकना है, कम करना है, कैसे करें उसके उपर था, ठीक है, 22nd point पढ़ते हैं, तीम औफ राजरस्थान बजट दो हुजार थीस चॉबिस, राजरस्थान का बजट, जो launch या कह सकते हैं, present किया गया, ठीक है, तो उसका theme क्या रहा, बचट, राहत और बढ़त, ठीक है, questions आते हैं इस तरह से, बटी ये राजरस्थान वालों की ज़ट है, आपने बस अपने अपनी state का देखना है, और अपने जो भी ये center level का है, वो तो देखना ही पड़ेगा, है ना, चलिए 23rd point पढ़ते हैं, financial literacy week 2020, कब से कब तक मनाया जाता है, 13th से 17th, 13th से 17th February तक मनाया जाता है, theme क्या रहा, good financial behavior, your savior, पैसे बचाओ, है ना जी, वही है, ठीक है, आगे चलते हैं, आज का 24th point पढ़ते हैं, इसी के साथ, वीडियो का, आपको content पसंद आ रहा हो, तो like जरूर कर दीजेगा, फटा-फट से, 24th point है, Union Minister, Amit Shah presence, President's color to, अभी President's color क्या है, ये award है, ठीक है, ये award हमारे जो Union Minister है, Home Minister है, Amit Shah, उन्होंने present किया है, किसको दिया है, हरियाना पुलिस को दिया है, करनाल में, किसके बिहाफ पे, on behalf of President Murmur, actually में, President जो है, वो ही award देता है, बट उनके बिहाफ में, जो Union Minister Mirshah, उन्होंने ये award दिया है, ठीक है, आगी चलते हैं, आज का 25th point पढ़ते हैं, Tata Group to induct 250 aircraft from Airbus, for Air India, Tata Group क्या करेगा, 250 aircraft जो है, Airbus से खरीदेगा, Air India के लिए, इस तरह का question है, ठीक है, तो आ सकता है, आपको paper में, अब आज का last current affair हम पढ़ेंगे, बहुत ही साधा points हमने आज पढ़ लिए, मुझे पढ़ाते पढ़ाते भी लग रहा है, कि बहुत साधा points पढ़ लिए, कहीं भी आपको लगे कि कोई चीज मुझे और ज़्यादा depth में पढ़नी है, और knowledge मुझे चाहिए, तो आप उसको Google कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि यहीं तक limit रखनी है अपनी, जहां आपको लगता है कि मुझे और जानने के ज़रते हैं, आप Google कर सकते हैं, बट इन questions में क्या ही Google है, Presidents कलर हरियाना पुलिस को मिला है, Literacy भी एक theme हो गया, राजस्तान बचेट का theme हो गया बस, ठीक है, है ना, चलिए, आज का last current affair पढ़ते हैं, WHO, यानि कि World Health Organization, Confirmed First Marburg Virus Disease Outbreaking, मतलब एक और बीमारी फैल रही है, तो उसका पहला case कहां पे आया है, एक tutorial गिनी में आया है, चलिए, इसे के साथ हमारे आज के current affairs हो गए complete, I hope मैंने आपको जो भी पढ़ाया, आपको अच्छे समझाया हो, आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और एकर आपको वीडियो अच्छी लगी है, तब तो आपको बहुत ही जादा अच्छे से पता है, कि क्या करना है, जल्दी से कर दीजे, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को किजे, प्रेस, so that मैं जसे को वीडियो अप्लोट करूँ, सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे, प्लिस जो भी आपके फ्रेंट्स हैं, जो भी गवर्मेंट एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेर कर रहे हैं, उनके साथ भी में चैनल का लिंक ज़रूर शेयर करें, so that in handwritten notes का उन्हें भी कुछ फाइदा हो सके, तो चलिए फ्रेंट्स, आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में, तब तक अपना current affairs पे फोकस करें, newspaper पढ़ें, कुछ daily magazines पढ़ें, और अपने JS portion को ना भूलें, ठीक है, चलिए अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में, so that's it and see you soon,